फैसला आने के बाद जिस प्रकार हर वर्ग ने हर समुदाय ने हर पंध के लोगों ने पूरे देश ने खुले दिल से इसे स्विकार किया है वो भारत की पुरातन संस्कृती परंपराव और सद्भाव की भावना को प्रतिमिब्वित करता है बाई और भेनों भारत जिसके लिए जाना जाता है और हम इस बात का गर्व से उलेग भी करते हैं विवीतता में एकता विवीतता में एकता आज यह मंत्र अपनी पूनता के साथ खिला हुआ नजर आता है हजारों साल बाद भी किसी को विवीतता में एकता भारत के इस प्राण तत्व को समझना होगा तो वो आज के एतियासिक देन का आज की घटना का जरूर उलेक करेगा और यह घटना इतियास के पन्नों से उठावी नहीं है सवासो करूर देशवासी खुद आज एक नया इतियास रच रहे हैं इतियास के अंदर एक नया स्वर्णिम पृष्ट जोड रहे हैं साथियों भारत की नयाए पालिका के इतियास में भी आज का ये दिन एक स्वर्णिम अध्याई की तरह है इस विशे पर सुनवाई के दवरान सुप्रेम कौट ने सब को सुना बहुत धैरिये सुन सुना और पुरे देश के लिए खुशी की बात है कि फैसला सर्वसम्मती से आया एक नागरी के नाते हम सब जानते हैं परिवार में भी छोटा मसला सुल जाना हो तो कितनी दिक्कत होती है ये कारिया सरल नहीं है सुप्रिम कौट ने इस फैसले के पीछे डर्ड इच्छा शक्ति के दर्शन कराए है और इसलिए देश के न्यायाधिश न्यायालए और हमारी न्यायी प्रणाली आज विशेश रुपसे अभिनंदन के अधिकारी है साथियों आज नव नवंबर है नव नवंबर ही वो तारित थी जब बरलीन की दिवार गीरी थी दो विप्रित धाराओं ने एक जुड़ होकर नया संकल पलिया था आज नव नवंबर को करतारपुर साहिप करिडोर की शुरुवात हुई है इसमें भारत का भी सहयोग रहा है पाकिस्तान का भी आज अयोध्या पर फैसले के साथ ही नव नवंबर की ये तारिक हमें साथ रहकर आगे बढ़ने की सीख भी दे रही है आज के दिन का संदेश जोडने का है जोडने का है और मिलकर जीने का है इस विशे को इन सारी बातों को लेकर कहीं भी कभी भी किसी के मन में कोई कटूता रही हो तो आज उसे तिलांजली देने का भी दिन है नए भारत में भाय कटूता नकारात्मक्ता का कोई स्थान नहीं होना चाहिए साथियों सरवच्च न्यायले के आज के फैसले ने देश को ये संदेश भी दिया है कि कटीन से कटीन मसले का हल सम्विधान के दाइरे में ही आता है कानून के दाइरे में ही आता है हमें इस फैसले से सीख लेनी चाहिए कि बले ही कुछ समय लगे लेकिन फिर भी धैरिये बना कर रखना ही सर्वोचीता है हर परिस्तिति में भारत के सम्विधान भारत की न्याईक प्रनाली यह हमारी महान परंपरा उस पर हमारा विश्वास अडिग रहे यह भावत महत्वपून है साथियों सर्वोच अदालत का यह फैसला हमारे लिए एक नया सवेरा लेकर के आया है इस विवात का भलई कई पीडियों पर असर पड़ा हो लेकिन इस फैसले के बात हमें यह संकल्प करना होगा कि अब नई पीड़ी नए सरे से न्यू इंडिया के निर्मान में जुटेगी आईए एक नई शुरुवात करते हैं अब नए भारत का निर्मान करते हैं हमें अपना विश्वास और विकास इस बात से तै करना है कि मेरे साथ चलने वाला कहीं पीछे तो नहीं चुट रहा हमें सब को साथ लेकर सब का विकास करते हुए सब का विश्वास हासिल करते हुए आगे ही आगे बढ़ते ही जाना है साथियों राम मंदिर के निर्मा का फैसला सुप्रिम कोट ने दे दिया है अब देश के हर नागरिक पर राष्ट निर्मान की जबाबदारी और बढ़ गई है इसके साथ ही एक नागरिक के तौर पर हम सभी के लिए देश की न्याइक प्रक्रिया का पानन करना नियम काईदों का सम्मान करना ये दाइत्व भी पहले से अधिक बढ़ गया है अब समाज के नाथे हर भारतिय को अपने कर्तव्य अपने दाइत्व को प्रात्विक्ता देते हुए काम करना हमारे लिए उजवल भविश्च के लिए बहुत अनिवार्य है हमारे बीच का सवहार्थ हमारी एक्ता हमारी शांती हमारा सद्भाव हमारा सने देश के विकास के लिए बहुत महत्पपून है हमें भविश्ची और देखना है भविश्च के भारत के लिए काम करते रहना है भारत के सामने चुनोतियां और भी है लक्ष और भी है मंजीलें और भी है हर भारतिय साथ मिलकर साथ चलकर ही इन लक्षों को प्राप्त करेगा मंजीलों तक पहुँचेगा मैं फिर एक बार आज नव नवंबर के इस महत्वपूंड दीन को याद करते हुए आगे बंदे का संकल्प लेते हुए आप सब को आने वाले तेओहारों की कल इद का बड़ा पवित्र तेओहार है उसके लिए भी बहुत बहुत छुप कामनाई देता हूँ धने वाल